हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल cric11forecast पे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं D E R versus L E I full stats plus info यानी Derbyshire versus Leicestershire from the English T twenty league. दोस्तों, एक मैच ऑलरेडी हम इस लीग का कवर कर चुके हैं। आपको मैंने बोला था कि मैं एटलीस्ट एक मैच और कवर करूंगा, तो ये वीडियो आपके लिए है डर्बीशायर और लेस्टरशायर का। मेरी कोशिश रहेगी इसके साथ के एक दो मैचेस हैं उसकी भी mini grand league team provide करूँ, तो आप वो वाले मैचेस में मिनी ग्रैंड लीग का भी देख सकते हैं। इसमें भी यही सजेशन है, स्पेशली जो डर्बीशायर के मैचेस होते हैं। लास्ट सीजन में मैं ग्रैंड लीग बहुत मज़े से खेलता था, बहुत अच्छी अच्छी ऑप्शंस होती हैं। स्मॉल लीग की टीम में मैं सारी ऑप्शंस कवर नहीं कर पाऊंगा, लेकिन ग्रैंड लीग में आप कवर करें, आप यकीनन बहुत अच्छी रैंक्स ले पाएंगे। और मेरी सजेशन यही है, पहले दिन है ग्रैंड लीग ज़्यादा खेलो, एक तो लीग्स फील बड़ी धीरे धीरे हो रही हैं, तो यही मेरी आपसे सजेशन है। वेन्यू जो रहेगा ग्रेस रोड में, लेस्टर में लेस्टर में मैचेज खेले जा रहे हैं सारे। आपको वैसे बता दूं यहाँ पे लेस्टरशायर का होम ग्राउंड है, बट ये मैचेस डर्बीशायर के होम ग्राउंड कंसिडर करे जा रहे हैं, क्योंकि ऑलरेडी जो डर्बी के होम ग्राउंड वगैरह थे वहाँ ऑस्ट्रेलिया की टीम आके रुकी हुई है, जिस वजह से वहाँ पे मैचेस हो नहीं सकते। तो बड़ा अजीब चीज़ है, लेकिन ये ऐसा ही है। बहुत अच्छा बल्लेबाजी सरफेस है। टॉप फोर अगर आप देखोगे run matches came on this very ground last season for Leicestershire. Leicestershire ने हर जगह मैचेस खेले हैं, लेकिन इनके जो top four high scoring matches थे इनके अपने होम ग्राउंड पे ही आए, जिससे आपको पता लगता है कि अच्छा खेल लेते हैं इस पिच विकेट पे और रन्स बनते हैं। यहाँ पे एक यॉर्कशायर और लेस्टरशायर का मैच हुआ था, उसमें टोटल मिला के 456 मैच रन्स बने थे एक ही मैच में, जिससे आपको समझ आनी चाहिए कि काफ़ी हद तक अच्छे स्कोर्स बन सकते हैं। पिछला हेड टू हेड और लास्ट मैच इस विकेट पे लेस्टरशायर 124 पे 9 रन पे रह गई थी 20 ओवर में, लेकिन डर्बीशायर ने काफ़ी इजीली चेस कर लिया था एक विकेट खोते हुए। काफ़ी ज़्यादा यहाँ रनिंग इनके रनआउट हुए थे, तीन रनआउट हो गए थे लेस्टरशायर के और उनके स्कोर नहीं बन पाया था। चार विकेटें फास्ट को मिली थी, तीन स्पिन को। उससे पहले जो मैच हुआ था लेस्टरशायर नॉटिंघमशायर में, उसमें नॉटिंघमशायर ने चेस कर लिया था बहुत आराम से 161 का टारगेट, और दिखाया था कि हाँ भैया पिच पे 180 रन भी बन सकता है। नॉटिंघमशायर ने भी सात विकेटों से मैच जीता था। टोटल इस मैच में ग्यारह विकेटें गई थी, आठ फास्ट तीन स्पिन। तो यहाँ पे कह सकते हो कि फास्ट बॉलर्स अच्छा करते हैं और आपको रन देखने को अच्छे खासे मेरे हिसाब से मिल सकते हैं। डर्बीशायर एक हमेशा से ऐसी काउंटी मानी जाती थी क्रिकेट में वीक, लेकिन लास्ट सीजन में इसने परफॉर्मेंस अपना अपग्रेड किया है। पिछली बार ये सेमीफाइनल तक गए, फाइनल राउंड तक नहीं पहुंच पाए। फाइनल्स डे जो होता है इनका इंग्लिश काउंटी में ऐसे बोलते हैं, लेकिन फिर भी बता दूं टीम काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। मेरे को काफ़ी अच्छे प्लेयर्स लगते हैं इसके। बिल गॉर्डनमैन ओपनिंग करेंगे, very good batsman. Louis Roche हैं, बहुत अच्छे ऑलराउंडर हैं, ज़्यादा अच्छे बल्लेबाज हैं, लेकिन बॉलिंग भी कर सकते हैं मीडियम पेस सी। आपने इनको दूसरी लीग में भी खेलते देखा है, जैसे कि बीपीएल में I think खेले थे, तो ऐसी लीग्स में भी जा चुके हैं। वेन मार्टसन है, very good player, right hand batsman है, राइट आर्म ऑर्थोडॉक्स करते हैं बट बहुत कम। ल्यू ड्यूप्लू है, ये काफ़ी अच्छे हैं, मुझे इनका नाम भी बहुत पसंद है, ल्यू ड्यूप्लू, ठीक है। तो लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, काफ़ी अच्छी करते हैं दोनों चीज़ें, तो इनको आप ट्राई कर सकते हो। मेजरली एज बैट्समैन ट्राई करना, क्योंकि इनका तीस का एवरेज है और रन ज़्यादा करते हैं, गेंदबाजी बहुत कम।
जो प्रॉपर ऑलराउंडर है वो है एलेक्स ह्यूज और Matt Critchley. Alex Hughes is a genuine allrounder, बल्ले और गेंद दोनों से। Matt Critchley is a bowling allrounder, leg break है इनके, सेकंड हाईएस्ट विकेट टेकर थे लास्ट सीजन। पहले एक कुछ मैचेस में ओपनिंग भी आए हैं, लेकिन एक्सपेक्टेड है मिडिल ऑर्डर में खेलेंगे। फिन हडसन प्रेंटिस है, भी काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर है। इसका सिलेक्शन फिन हडसन का ओनली वन परसेंट है। ये आपके लिए एक बहुत अच्छी ग्रैंड लीग पिक बन जाएगा, क्योंकि सिर्फ एक परसेंट ग्रैंड लीग का जिसका सिलेक्शन हो वो अपने आप अच्छा प्लेयर है, ऑलराउंडर है, टीम में बॉलिंग भी करेगा, बल्लेबाजी भी करता है, कुछ मैचेस में ओपनिंग भी आ रखा है। ब्रुक गेस्ट आएगा विकेट कीपर, दो मैच में इक्यालीस रन है लिस्ट में, एक मैच में छत्तीस किए थे, एक में पाँच। एम मैकरीनन है, मेजरली लेग स्पिनर हैं जो कि बल्ले से भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। माइकल कोहेन है, लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, लेफ्ट आर्म फास्ट मीडियम, और सैमुअल कॉर्नर है, राइट आर्म फास्ट। अगर बेंच पे देखोगे अनुज दल अच्छे बैट्समैन हैं, तेज़ खेलते हैं। इनकी खास बात यह है, अगर आप ओडीडी का भी इनका स्ट्राइक रेट देखोगे वहाँ पे भी एक सौ चौबीस है, तो अनुज दल अटैकिंग बैट्समैन है। यहाँ पे मुझे कहना चाहिए ई बार्नेस के बारे में। ई बार्नेस जो हैं सेकंड इलेवन के लिए खेले थे, इनके लिए आठ मैच में छः विकेटें करी थी। थॉमस वुड ने दो मैच में तैंतीस रन किए थे, राइट हैंड बैट्समैन है। लास्ट सीजन की अगर आप इनकी परफॉर्मेंस देखोगे आपको कुछ नाम रिपीटेडली दिखेंगे। जो सबसे अच्छे ऑप्शन जो ग्रैंड लीग के लिए एलेक्स ह्यूज, मैं ये प्लेयर पॉइंट कर रहा हूँ, इसका दस परसेंट सिलेक्शन भी नहीं है, आप इसको ग्रैंड लीग में ट्राई करेंगे। एलेक्स ह्यूज का ध्यान रखेंगे। फिन हडसन प्रेंटिस का एक परसेंट है। जो प्लेयर आपको चौदह मैचेस में नाइन्टी फोर रन दे रहा है, आपको दिखा रहा है कि हाँ मैं रन कर सकता हूँ, सेवन इनिंग्स में इतने रन किए हैं, कुछ मैचेस में ओपन आया, फोर्टीन मैच में ग्यारह विकेटें ली हैं उसने, और आपको क्या चाहिए इस बंदे से, अच्छा प्लेयर है। एलेक्स ह्यूज की ना विकेट्स मुझसे गलती से नाइनटीन टाइप हो गई थी, वो टेन विकेट्स है, ध्यान रख के चलना। ऑर्डर में ही मैंने लिखा है, हाईएस्ट विकेट क्रिकेट क्रिचली थे, फिर प्रेंटिस थे, फिर ह्यूज थे, फिर लुइस रॉयश दस विकेट और वेन मार्टसन ने यहाँ पे जीरो विकेट ली थी। यार मेरे से थोड़ी मिस टाइपिंग हो गई है। आपको अगर मैं बताऊँ तो this has been my fourth video जो मैं डे में कर रहा हूँ। कंसिस्टेंट बेसिस पे मैं लैपटॉप के आगे बैठा हूँ, कल रात को भी मैं पूरी राइट सोया नहीं हूँ। फर्स्ट मैच का अभी जस्ट आपको अभी मिडल सेक्स वाले मैच का अपडेट देके आया हूँ, एंड it was like मैं ओनली एक घंटा बीच में सोया and had to wake up to give you the update, और वो भी उसमें थोड़ा मिस टाइपिंग हो सकता है, होप you understand. अगर आप देखेंगे तो ये सब अब मैंने एकदम सही कर दिया है। मैट क्रिचली ने सत्रह, प्रेंटिस ने ग्यारह, ह्यूज ने दस, लुइस रॉश ने दस एंड वेन मार्टसन ने जीरो विकेट्स। तो these are the performers, और बैटिंग से भी यही है मेरे दोस्त। वेन मार्टसन टॉप स्कोरर हैं टीम के फोर सिक्सटी फोर रन से। गॉडलमैन वेरी गुड बैट्समैन, बहुत टैलेंटेड प्लेयर, four fifty three run. Louis Roche three twenty five, Lou Duploo fourteen match में तीन सौ बारह, ही हैड फिफ्टीज तीन तीन फिफ्टीज करी थी बारह मैचेस में। F Prentice ninety four, Critchley ninety four, Hughes eighty seven and Hughes was regular with bowling as well, दस विकेटें निकाली थी। तो ये प्लेयर्स पे थोड़ा फोकस करोगे तो आपके लिए बहुत अच्छा जाएगा। I think these are the players जो इस मैच में आपको ज़रूर पिक करने हैं। लेस्टरशायर की बात करें, Gareth Delany the Irish recruit इनकी टीम में आ गया, leg spinner can bat as well, काफ़ी अच्छा प्लेयर है। हैरी स्विंडल्स पंद्रह मैच में दो सौ तेरह रन, टॉप ऑर्डर पे हो सकता है शिफ्ट मारा जाए इस बार क्योंकि ओपनर की कमी है। Aaron Lilly right hand batsman है और यहाँ पे आपको काफ़ी हद तक ऑफ स्पिन भी करके दे देगा, तो इसको भी आप ट्राई कर सकते हो। इनफैक्ट बैटिंग बैटिंग साइड पे गिवन है, जनरली ज़्यादा बॉलिंग करता है बट हाँ नंबर तीन पे कई बार आया हुआ है और इस मैच में भी एक्सपेक्टेड है। इनकी टीम के मेन प्लेयर रहेंगे कॉलिन एकरमैन, लास्ट टाइम एक मैच में सात विकेटें लेके गए थे, तो you can imagine how good he is.
उतना ही अच्छा बल्लेबाजी से भी है। लुइस हिल है wicket keeper and right hand batsman, 42 matches में 502 रन थे। हैरी रियर्डन 14 मैचेस में 228 रन। टॉम टेलर, ये यार ये एक नया प्लेयर आया है, ज़्यादातर लिस्टें खेला लेकिन जो भी खेला ना ऐसे खेला प्रॉपर ऑलराउंडर की तरह। Recently has been performing really well. Tom Taylor एक बहुत अच्छी डिफरेंशियल पिक बन जाता है। डाइटर क्लीन को एज बॉलर की तौर पे ले सकते हो, तीस मैच में चौबीस विकेटें भी हैं, रन भी कर लेते हैं लोअर ऑर्डर में आके। कैलम पार्किंसन इनके सबसे अच्छे बॉलर हैं, काफ़ी अच्छी विकेटें निकालते हैं। हमने पहले मैट पार्किंसन की बात करी थी, उन्हीं के भाई कैलम पार्किंसन हैं। विल डेविस हैं, दस मैच में नौ विकेटें। गेविन ग्रिफिथ अड़तीस मैच में उनतीस विकेटें। इनकी टीम में जी रोड्स भी हैं, पंद्रह मैच में सिक्सटी टू रन के साथ उन्नीस विकेटें लिए हैं। लिस्टे में इन्होंने सेंचुरी भी करी हुई है और पचास भी करी हुई है सात इनिंग्स में, यानी ओडीडी मैचेस में। तो G Rhodes is a genuine allrounder actually, उसको आप ऑलराउंडर की तरह ट्रीट कर सकते हैं if he plays. Ben Mike सात मैच में सत्तर रन है, पाँच विकेटें हैं। बेन माइक लास्ट टाइम भी आपको बता दूं कि रेगुलर कई बार खेल लेते थे इनके लिए, तो उनको आप ट्राई कर सकते हो। गैरेट डेलानी का मैं आपको रिकॉर्ड एक बार बता दूं तो 48 मैचेस में he has tremendous 1000 runs, highest 89, average 27, strike rate good, 6 fifties और 32 विकेट्स भी। टॉम टेलर का मैंने आपको बताया था लिस्ट रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है, बारह मैच में दो सौ बयालीस run, highest 98, 48 average, strike rate 113, fifties two in only seven innings and he has economy चाहे छः की है जो कि अच्छी है, मतलब हल्की सी आप ओडीडी के हिसाब से कह सकते हो ज़्यादा है, बट अगर यही टी ट्वेंटी में छः से सात रहे तो अच्छी रहेगी और विकटें भी ले रहे हैं। ज़्यादातर वो प्लेयर हैं टॉम टेलर जो ओवर पूरे करते हैं और बल्लेबाजी भी आपको कॉन्ट्रीब्यूशन दे सकते हैं। कॉलिन एक्रेमन देखोगे इनके लिए ना कि सिर्फ बल्ले से गेंद से भी सबसे स्ट्रॉन्ग प्लेयर रहे थे। Aaron Lilly had 248 run which is good, क्योंकि एरन लिली भी बॉलिंग कर लेते हैं। हैरी स्विंडल्स हैं, लुइस हिल हैं जो कि इंजरी से वापस आए हैं, डियर्डन है 158 run, Parkinson 57, Ben Mike 33, Dieter Klein 31, ये इनके तीन बॉलर्स रहेंगे। अगर आप बॉलिंग सेक्शन में देखोगे कैलम पार्किंसन और एक्रेमन दोनों स्पिनर्स अच्छे रहे थे टीम के लिए। गेविन ग्रिफिथ्स 11 मैचेस में ten innings nine wickets. W Davis ने आठ विकेटें निकाली, डाइटर क्लीन रेगुलर खेले थे, विकेट्स कम मिली थी और हायर साइड पर रहे थे इकोनॉमी में, पाँच विकेटें। एरन लिली वॉज ठीक है, मतलब स्पिन डाल लेते हैं बट कम बॉलिंग करते हैं, बट आप कह सकते हो कि ना इनका पता नहीं लगता, डेरन एरन लिली को इकट्ठे दो तीन ओवर मिल जाए और वन डाउन पे आ जाएं तो पॉइंट्स ले सकते हैं। सेम चीज़ बेन माइक का है, he can contribute to bat too, but इतना फॉर्म में नहीं थे। अगर छः मैचेस में देखोगे ओनली टू विकेट्स एंड छः मैचेस में ही ओनली थर्टी थ्री रन। मैच को grand league point of view से देखना, स्मॉल लीग पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं, क्योंकि ऑप्शंस बहुत है। अगर आप विकेट कीपिंग में आओगे, आप पास लुइस हिल्स है, हैरी स्विंडल्स है, ब्रूक गेस्ट है। मेरे हिसाब से लुइस हिल और ब्रूक गेस्ट विकेट कीपिंग करेंगे। कंसिडरिंग द एक्सपीरियंस मैं लुइस हिल को ले रहा हूँ, इनका सबसे ज़्यादा एक्सपीरियंस है इन तीनों में। बल्लेबाजी सेक्शन में you have some good option. सबसे पहले दो ऑप्शन जो है वेन मार्टसन एंड बिल गॉडलमैन, दोनों आपकी टीम में रहने चाहिए, दोनों बेहतरीन प्लेयर हैं, दोनों अच्छा कॉन्ट्रीब्यूशन कर सकते हैं, टॉप ऑर्डर में ही आपको देखने को मिलते हैं।
मार्क कोसग्रोव इस बार अभी अवेलेबल नहीं है, पॉल हॉटन अवेलेबल नहीं है। दो ऑप्शंस मैं आपको दूंगा बस बल्लेबाजी में, उससे ज़्यादा नहीं, यानी इन चार में से ही आपको या तो चारों लेने हैं या तीन लेने हैं। एरन लिली और एल ड्यूप्लू। एल ड्यूप्लू का एक्चुअली बहुत अच्छा रिकॉर्ड रहा है and he actually scored I think a very good. एक जिम्बाब्वे से मैच हुआ था डर्बीशायर का जस्ट बिफोर लॉकडाउन, जिम्बाब्वे ने आना था या इंग्लैंड में खेलने में, तो उनको टी ट्वेंटी मैच दिया गया था डर्बीशायर के आगे। And L Duplue I think scored seventy nine not out in that match, तो he is a good player, watch out for L L Duplue. इसको ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करें। For the timing I am with Aaron Lillee क्योंकि बॉलिंग कर लेते हैं। टॉम वुड हैं, अनुज दल हैं, डेयरडन हैं, कोई लेने का उतना मुझे फ़ायदा नहीं लग रहा, अगर खेलते हैं तो ही देखेंगे। ऑलराउंड सेक्शन में you have all the players who are playing except यहाँ पे एक दो प्लेयर हैं, वीगल स्क्वाड में नहीं है, प्रीस्टली मेरे हिसाब से नहीं खेलेंगे, rest all are in squad और कोई भी खेल सकता है। जो बेस्ट प्लेयर्स है इस मैच की यहाँ पे ही हैं। यहाँ पे थोड़ा सा अगर मैं चाहता तो मतलब ऐसा होना चाहिए था एक दो प्लेयर इधर उधर होने चाहिए थे, बट सारे ही प्लेयर अच्छे ऑलराउंडर में and you have to pick four, इसीलिए मैं आपको सजेस्ट करूँगा तीन ही बैट्समैन लें क्योंकि ऑलराउंडर में आपको चार लेने ही चाहिए। कॉलिन एक्रेमन अपनी टीम के lead highest scorer last season, highest wicket taker भी थे, always a good choice. Louis Roche team के लिए कई बार ओपनिंग आए हैं, ओपनिंग नहीं तो वन डाउन आए हैं, टू डाउन आए हैं, has contribution with bat and ball. Matt Critchley team के लिए लीड विकेट टेकर थे, कभी कभी ओपनिंग आए थे डर्बीशायर के लिए 2019 सीजन में नहीं, 2018 में बहुत आए थे, but here he has some good bowling wickets लेने का चांस, तो मैं इनको ले रहा हूँ। गैरेट डेलानी आयरिश रिक्रूट को ले रहा हूँ, ओपनर हैं, प्लस यहाँ पे ऑलराउंडरिंग काफ़ी अच्छी कर सकते हैं, स्पेशली स्पिन बॉलिंग। यहाँ पे बहुत अच्छे डिफरेंशियल चॉइसेस हैं आप पास, काफ़ी ज़्यादा। मैं इसलिए आपको मिनी ग्रैंड लीग कह रहा हूँ। अब इन सबको छोड़ना मुश्किल है जो मैंने पिक्स लिए हैं। अब आप समझ सकते हो कि Ackermann top leading wicket taker छोड़ना मुश्किल है, हाईएस्ट स्कोरर भी, क्रिचली अपने टीम के leading wicket taker, Delaney has been in phenomenal form, opening करेंगे, लास्ट मैच में तीन विकेट लेके आ रहे हैं आयरलैंड प्रोविंशियल मैच में। लुइस रॉश दोनों काम करके देंगे आपको। यहाँ जो आपके लिए आती है ना बहुत अच्छी ऑप्शन आती है, Tom Taylor, Alex Hughes, Dieter Klein and Hudson Prentice. मैं गेविन ग्रिफिथ्स के ऊपर हडसन प्रेंटिस कहूँगा ओनली वन परसेंट। यार ये चीज़ ना वन परसेंट वाली काफ़ी अच्छी बन जाती है क्योंकि बहुत कम लोग ट्राई कर रहे हैं। सेम चीज़ for Dieter Klein, Hughes and Griffiths, ten percent से कम सिलेक्शन है, ठीक है। बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पे मैं कहूँगा कि उतने खास प्लेयर नहीं है, मुझे पार्किंसन तो लेना ही है, रवि रामपाल है नहीं। इसके अलावा ना दो प्लेयर चूज़ करना ऐसा है कि भाई कौन सा अच्छा कर सकता है और थोड़ा लक बेसिस पे है। जस्ट because यहाँ पे डर्बीशायर मुझे थोड़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लग रही है, डर्बीशायर के प्लेयरों को आप प्रेफरेंस दे सकते हो, लेकिन आप देखोगे उनके प्लेयर गेस कर पाना मुश्किल है क्योंकि मुझे लगता है डर्बीशायर के मैक्सिमम बॉलर्स यहीं कवर हो गए हैं ऑलराउंडर में। सिर्फ ये रीज़न है I am going with W Davis and G Rhodes. अगर जी रोड्स नहीं खेलते we have S Connors options, M Cohan and E Barnes, जो भी खेलेगा हम ले लेंगे। अभी के लिए मैंने इनको लिया, फाइनल टीम आप देख लेंगे। हालांकि मैं बिल्कुल सजेस्ट करूंगा choose this allrounders and play grand league. मैं भी यही करने वाला हूँ, मैंने अभी तक बहुत रेयरली स्मॉल लीग ज्वाइन किया है इसमें, सो वॉच आउट। और जो मैं बताता हूँ वही बताता हूँ जो मैं खुद करता हूँ, तो प्लीज़ मान के चला करो। लास्ट मैच में भी आपको ग्रैंड लीग बोला, इस मैच में भी ग्रैंड लीग बोला, वहाँ कुछ फाइन प्लेयर्स हैं जो कि मैं देख रहा हूँ ऑलरेडी चल रहे हैं, they have selection twenty percent. जैसे आपको मैंने क्विन का बोला, फर्स्ट विकेट उसकी है, एस्किनाजी चलो सबने ही लिया है, चौबीस पच्चीस रन करके निकल लिया।
एक आधा बैट्समैन मैंने आपको बताया था होल्डन अभी चल रहा है, I don't know कैसा चलेगा, but these are some picks जो कम लोग ले रहे हैं और आपको ट्राई कर दिए। ग्रैंड लीग के लिहाज से, स्मॉल लीग के लिहाज से आपको दोनों पिक्स बताई हैं। Colin Ackermann will be my fine choice, first captaincy choice है। वाइस कैप्टनसी के लिए लुइस रॉश को कंसिडर कर सकते हो। मैट क्रिचली से ज़्यादा मैं डेलानी कहूँगा, ऑफकोर्स डेब्यू है इनका इंग्लिश टी ट्वेंटी में, but he is a good choice. तो ये प्लेयर्स हैं जिन पे आप थोड़ा फोकस कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई है। थोड़ा स्ट्रेंज टीम हो सकता है आपके लिए, क्योंकि अगर आप देखोगे कि मैंने आपको बताया कि ज़्यादा फेवरेट टीम कौन सी है, यहाँ पे इनकी टीम। फिर भी इसके चार प्लेयर क्यों हैं भैया और कैप्टन भी यहाँ से नहीं है, क्योंकि इनके सारे ही प्लेयर ऑलराउंडर में जो अच्छे प्लेयर है, तो सबको तो मैं ले नहीं सकता। ये मेरी टीम बनी। कैप्टनसी मेरी Colin Ackermann, vice captaincy Lewis Ross, आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो। Telegram में नहीं जुड़े तो ये रहा हमारा चैनल और इसी वीडियो के साथ डिस्क्रिप्शन से ज़रूर आ जाना है।